हम Scratch पर आधारित Pictoblox सॉफ्टवेयर में एक natural language processing based artificially intelligent quiz बनाना सीखते हैं। ये क्विज़ 10 कहानियों पर आधारित है। आप इन 10 कहानियों में से किसी भी एक कहानी के कुछ कीवर्ड्स सोचें और आप कंप्यूटर को वो कीवर्ड्स दें और ये जो NLP सॉफ्टवेयर है, ये बताएगी कि आप कौन सी कहानी के बारे में सोच रहे थे। फॉर एग्जांपल ये जो 10 कहानियाँ यहाँ पर अभी मैंने इस क्विज़ में फ़ीड करी हैं, वो हैं Snow White, Rabbit and the Lion, Nachiketas, Prahlad, Arjun and Eye of the Bird, Churning of the Ocean, Monkey and Crocodile और सिंडरेला। तो लेट्स से मैं प्रहलाद की कहानी मेरे दिमाग में है और मैं क्लू दे रहा हूँ इस AI को लॉर्ड विष्णु, तो ये AI ठीक गेस कर रही है कि लॉर्ड विष्णु जो है वो प्रहलाद कहानी में है। और फिर मैं कहानी सोच रहा हूँ चर्निंग ऑफ द ओशन, समुद्र मंथन, और इससे संबंधित कीवर्ड मैं दे रहा हूँ अमृत, तो ये कह रहा है अमृत जो शब्द है वो चर्निंग ऑफ द ओशन से रिलेटेड है। या अगर मेरे दिमाग में कहानी है स्नो वाइट और मैं क्लू दे रहा हूँ ड्वार्फ्स, तो ये कह रहा है कि ड्वार्फ्स जो है वो स्नो वाइट से संबंधित है। ये जो क्विज़ है ये आप किसी भी टॉपिक पर बना सकते हैं। आप म्यूज़िक पर NLP को ट्रेन कर सकते हैं, आप मूवीज़ पर ट्रेन कर सकते हैं, टॉपिक्स ऑफ स्टडी यानी कि आप हिस्ट्री का क्विज़ या ज्योग्राफी का क्विज़ या मैथमेटिक्स का क्विज़, आप ऐसा कोई भी क्विज़ बना सकते हैं Natural Language Processing को यूज़ करते हुए। तो सबसे पहले हम समझते हैं Natural Language Processing या NLP है क्या। NLP कंप्यूटर की एबिलिटी है टू अंडरस्टैंड रिटन और spoken word just like the way we humans do. यानी कि अगर मैं आपको कुछ चीज़ पढ़ाता हूँ या कुछ सुनाता हूँ तो जैसे आप उसको समझ पाते हैं कंप्यूटर भी उसको वैसे ही समझ पाए, इसको NLP कहते हैं। और जब हम कहते हैं कि कंप्यूटर रिटन टेक्स्ट या स्पोकन वर्ड को समझ पाए, तब हम कह रहे हैं कि वो न न केवल सिंटैक्स यानी कि ग्रामर समझ पाए, जो कि आसान है क्योंकि वो रूल आधारित है, पर वो सेंटेंस का सिमेंटिक्स भी समझ पाए, यानी कि सेंटेंस का मतलब भी समझ पाए, उसका सेंटिमेंट भी समझ पाए और कहने वाले की इंटेंशन क्या थी वो भी समझ पाए। जैसे अगर मैं कहता हूँ देख लेंगे, तो देख लेंगे कहने के बहुत तरीके हैं। अच्छा देख लेंगे, अच्छा मैं तुझे देख लूँगा, तो देख लेंगे शब्द की इंटेंट और सेंटिमेंट और मीनिंग क्या था in the given context, computer ये सब बातें वैसे ही समझ पाए जैसे हम ह्यूमन समझ पाते हैं, इसको NLP कहते हैं। NLP आधारित है कॉम्प्यूटेशनल लिंग्विस्टिक्स पर, यानी कि लैंग्वेज आधारित मैथमेटिक्स पर।
फेमसली इसको ऐसे समझा जाता है कि अगर कंप्यूटर को समझ में आ जाए कि king minus man plus woman is equal to queen, ये कॉम्प्यूटेशनल लिंग्विस्टिक्स का एक अच्छा एग्जाम्पल है। जब कंप्यूटर्स वर्ड्स पर नंबर असाइन कर देते हैं तो फिर वो उस पर वेक्टर गणित लगा पाते हैं और वेक्टर मैथमेटिक्स ही आधार है बहुत सारी मशीन लर्निंग का। जैसे कि अगर हम कहें कि एक सेट है जिसमें कि ये शब्द हैं cold is will rain tomorrow sunny, और फिर हम बहुत सरल वेक्टर गणित यहाँ लगा रहे हैं कि हम वेक्टर ये बना रहे हैं कि वेक्टर है zero one zero zero one one, यानी कि इस जो सेट से हम कह रहे हैं जो ज़ीरो है उसको छोड़ दो और जो वन है उसको ले लो, तो सेंटेंस फिर ऐसा बन जाता है कि इज़ टुमारो कोल्ड और सनी। कॉम्प्यूटेशनल लिंग्विस्टिक्स और वेक्टर मैथमेटिक्स आधार बनते हैं NLP का। NLP के इंपॉर्टेंट टास्क ये होते हैं कि सबसे पहले कंप्यूटर जो भी हम उसको टेक्स्ट देते हैं उसको वो ब्रेकअप कर, कर देता है इंडिविजुअल वर्ड्स और फ्रेजेस में, और यूजली उनको नंबर्स असाइन हो जाते हैं। फिर computer parts of speech tagging कर देता है, यानी कि उस गिवन सेंटेंस या फ्रेज में वो पता कर लेता है कि कौन सा शब्द नाउन है, कौन सा एडजेक्टिव है, कौन सा वर्ब है, and so forth. Computers word sense disambiguation भी कर लेते हैं। जैसे मैं अगर शब्द कहता हूँ सन, तो सन से मेरा क्या मतलब है कि सन सूरज या सन बेटा, इसको वर्ड सेंस डिसएम्बिगुएशन कहते हैं। नेम्ड एंटिटी रिकग्निशन होता है जबकि गिवन टेक्स्ट में NLP मॉडल्स आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि इसमें से कौन से शब्द हैं जो कि लोगों के नाम हैं या लोकेशन है या फिर किसी ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी का नाम है। और सेंटिमेंट एनालिसिस एक और इंपॉर्टेंट पार्ट है NLP का। सेंटिमेंट एनालिसिस से कंप्यूटर पता कर पाते हैं कि जो सेंटेंस बोला गया है उस कॉन्टेक्स्ट में क्या वो हैप्पी है, सैड है, या उसमें कोई क्रिटिसिज्म है, आयरनी है, etcetera. Sentiment analysis for example बहुत कंपनीज बहुत यूज़ करती हैं टू फिगर आउट कि सोशल मीडिया में उनके बारे में सेंटिमेंट किस किस्म का चल रहा है, या फिर कोई न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन अगर पता करना चाहे कि ट्विटर पर अभी किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर पब्लिक सेंटिमेंट क्या है, तो वो NLP यूज़ करते हुए ऐसा सेंटिमेंट एनालिसिस कर सकती है। आई होप आपको इससे एक थोड़ा ओवरव्यू मिला कि Natural Language Processing जो AI है वो काम कैसे करती है। पर अगर आपको ये ठीक से समझ में नहीं भी आता कि NLP काम कैसे करती है, तब भी आप NLP को यूज़ कर सकते हो, क्योंकि ये कुछ वैसे ही है जैसे कि आपको पता नहीं कि गाड़ी का इंजन कैसे काम करता है, पर फिर भी आप गाड़ी को ड्राइव करना जानते हो। हम गाड़ी को ड्राइव करना सीखते हैं और NLP आधारित क्विज़ बनाते हैं Pictoblox में। मैंने अपने लैपटॉप में Pictoblox ऐप खोली है, पर ये Pictoblox ऐप आप अपने मोबाइल फ़ोन पर भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि NLP का एक्सटेंशन आपको वहाँ भी मिल जाएगा। तो नया प्रोजेक्ट शुरू करने के बाद हम यहाँ ऐड एक्सटेंशन में Natural Language Processing के प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स ऐड कर रहे हैं।
और इसमें हमारा जो पहली कमांड यहाँ पर है, वो है कि हम कुछ टेक्स्ट यूज़ ऐड करें और फिर जो भी हम टेक्स्ट ऐड करें, हम उसकी क्लास डिफाइन करें। क्योंकि मैं ये क्विज़ कहानियों के ऊपर बना रहा हूँ तो लेट्स से अगर मेरी पहली कहानी जो मैं ले रहा हूँ वो है सिंडरेला की तो मैं कह रहा हूँ क्लास जो है वो सिंडरेला है और फिर सिंडरेला की कहानी का एक समरी मैं यहाँ पर एज टेक्स्ट ऐड करूँगा। अब सिंडरेला की कहानी की समरी लिखने के बदले मैं यहाँ पर ChatGPT यूज़ कर सकता हूँ। तो यहाँ मैंने ChatGPT से पूछा कि summarise Cinderella story in hundred words और ChatGPT ने ये कहानी की समरी मुझे दी। मैं इसे कॉपी करके Pictoblox में यहाँ योर टेक्स्ट यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ। तो अब हमारे पास हमारी पहली क्लास आ गई है जो कि सिंडरेला क्लास है और उसका, उसकी टेक्स्ट समरी हमने ये डाली है। फिर मैं एक और प्रोग्रामिंग ब्लॉक ला रहा हूँ और मैं दूसरी कहानी कह रहा हूँ है स्नो वाइट की। तो और फिर मैं ChatGPT में मैंने जो मैंने अभी आपको क्विज़ दिखाया था उसमें ये सारी कहानियाँ पूछी थी नचिकेता की, प्रहलाद की एंड सो फोर्थ। और यहाँ से मैं अब स्नो वाइट की कहानी summarise Snow White story in hundred words और जो ChatGPT ने मुझे समरी दी है मैं ये कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ। तो अभी इस एग्जाम्पल के लिए हम केवल दो ही कहानियाँ बना रहे हैं। आप जो भी जिस भी चीज़ पर क्विज़ बनाना चाहते हैं आप नई नई क्लास ऐड कर सकते हैं। अगर हिस्ट्री पे बना रहे हैं तो आप हिस्ट्री के फैक्ट्स के ऊपर बहुत सारी यहाँ पे क्लासेस ऐड कर सकते हैं। अगर साइंस पे बना रहे हैं तो साइंस के डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स पर यहाँ पर बहुत सारी क्लासेस ऐड कर सकते हैं। एक बार आप क्लासेस ऐड कर कर देते हैं तो नेक्स्ट हमारे को इस NLP engine को ट्रेन करना है। तो यहाँ से मैं ये कमांड ला रहा हूँ ट्रेन टेक्स्ट क्लासिफायर, और इवेंट्स ब्लॉक में जाके मैं कह रहा हूँ कि when green flag is clicked add Cinderella story, add Snow White story, इनकी क्लासेस डिफाइंड है। और फिर मैं कह रहा हूँ ट्रेन द टेक्स्ट क्लासिफायर. तो मैं यहाँ ये ग्रीन फ्लैग दबा रहा हूँ तो अब मेरा क्लासिफायर जो है वो ट्रेन हो गया है। और मैं वापस NLP के ब्लॉक्स में जाके यहाँ से ला रहा हूँ ये command get class of some text. तो अगर यहाँ पे अब मैं टेक्स्ट इनपुट करता हूँ, क्योंकि मैंने इसको सिंडरेला और स्नो वाइट पर ट्रेन किया है, तो मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि अगर आ, कहानी है अबाउट ग्लास स्लिपर्स, क्योंकि ये सिंडरेला की कहानी है, तो जब मैं इसे पूछ रहा हूँ कि tell me the class, it's saying कि दिस इज़ सिंडरेला. और वैसे ही अगर मैं यहाँ पे कहूँगा ड्वार्फ्स, तो ये मुझे ठीक बता रहा है कि ये स्नो वाइट की कहानी है। तो इस तरीके से हमारा जो आ, जो text NLP based text classification model है वो ट्रेन हो चुका है। अब हमारे को केवल अपने क्विज़ का एक इंटरफेस बनाना है। तो इंटरफेस में बनाने के लिए मैं यहाँ सेंसिंग में जाके यहाँ से ये ब्लॉक ला रहा हूँ, ask the user and wait for some input. तो हम यहाँ पे यूज़र को कुछ इंस्ट्रक्शंस दे सकते हैं, जैसे From one of the given topics put in some keywords, computer will then guess which topic you have in mind. तो अब अगर मैं ग्रीन फ्लैग दबाता हूँ, टेक्स्ट क्लासीफायर ट्रेन हो जाता है और ये क्वेश्चन यूज़र से पूछा जा रहा है। अब यूज़र यहाँ जो भी चीज़ इनपुट करेगा उसको यहाँ पर ये जो आंसर नाम का वेरिएबल है इस पे सेव, ये सेव हो जाएगी इसकी इनपुट। और हम चाहते हैं कि यूज़र की जो भी इनपुट थी हम उसकी क्लास पता करना चाहते हैं, और जब हमारे को उसकी क्लास पता चल जाती है तो हम केवल उसको डिस्प्ले करना चाहते हैं। तो मैं लुक्स में जाके यहाँ कह रहा हूँ कि से और हेलो के बदले मैं कह रहा हूँ कि, say the class of whatever words the user has input. तो अब हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ ये चलाता हूँ और यहाँ पर अभी मैंने केवल दो ही कहानियों पे इस टेक्स्ट क्लासीफायर को ट्रेन किया है, सिंडरेला और स्नो वाइट, तो मुझे इन्हीं कहानियों से कोई ना कोई कीवर्ड देना पड़ेगा। तो अगर मैं की, कीवर्ड देता हूँ मिडनाइट, तो ये कह रहा है सिंडरेला कहानी का है, क्योंकि अगर आपको कहानी याद है तो सिंडरेला को मिडनाइट पर वापस आना था, उसकी स्टेप मदर ने ऐसा कहा था। मैं इसको फिर से रन कर रहा हूँ, तो ग्रीन फ्लैग के बदले हम ये भी कर सकते हैं कि हम यहाँ पर ये जो दो कमांड्स हैं इनको एक फॉरएवर लूप में डाल दें, तो बार बार ये गेम रिपीट होता रहेगा। तो अब अगर मैं यहाँ पर ग्रीन फ्लैग दबा रहा हूँ तो फिर वही हमारी इंस्ट्रक्शंस हैं, और मैं यहाँ पर ये कहता हूँ पॉइजनड एप्पल, जो कि स्नो वाइट कहानी से है, तो ये बता रहा है कि ये स्नो वाइट कहानी से है। और अगर मैं कह देता हूँ फेरी टेल, और फेरी टेल दोनों में ट्रू है, तो लेट्स सी, तो वो, वो फर्स्ट उठा रहा है Cinderella, but this is as much true for the second story also. तो मैं ये लिमिटेशंस भी बता रहा हूँ कि अगर हम अपने मॉडल को और ट्रेन करना चाहते हैं तो हमारे को जो हमने यहाँ टेक्स्ट इनपुट किया है उसको और वेल डिफाइन करना पड़ेगा। But largely this is how easy it is to create a quiz in Scratch based on natural language processing. अगर आप आंसर जो फाइनली आंसर आप यूज़र को दे रहे हो उसमें कुछ और ऐड करना है तो आप ऑपरेटर्स में जाके यहाँ पर जॉइन कमांड ला सकते हो, और फिर आप कह सकते हो कि so the word you type answer, तो यहाँ पे जो भी यूज़र ने इनपुट किया है वो आ जाएगा, comes from the story space, और ये क्या है, ये, ये जो भी ये क्लास है। तो इस तरीके से हम जॉइन या कॉन्कैटिनेट कर कर हम अब जब अगर ये रन करेंगे और मैं यहाँ कह रहा हूँ डांसिंग बॉल सिंडरेला, तो वो कह रहा है the word you type dancing ball comes from the story Cinderella. और यहाँ डिस्प्ले का हम टाइम भी बढ़ा सकते हैं, मे बी लेट्स से हम इसको फोर सेकेंड्स कर देते हैं। फाइनली जो मैंने आपको क्विज़ दिखाया था उसमें जो फेरी टेल्स की इमेजेस थी उन images को जनरेट करने के लिए मैंने text to image AI generator DALL E two use किया था। सो डैल ई टू की वेबसाइट पे जाके अगर आप ट्राई डैल ई कहते हैं और यहाँ पर फिर आप शब्दों में डिस्क्राइब करते हैं आपको किस किस्म की इमेज चाहिए। जैसे मैं कह रहा हूँ a young girl riding on a road in a horse chariot made from a pumpkin, one of her shoes is on the road, cartoon look. और फिर मैं ये जनरेट बटन दबा रहा हूँ तो ये जो DALL E text to image AI generator है, ये फिर images की कुछ मुझे ऑप्शंस जनरेट करके मुझे यहाँ मिल रही हैं। और फिर इनमें से जो भी चीज़ पसंद आती है मैं उसको डाउनलोड करके Scratch में एज ए स्प्राइट यूज़ कर सकता हूँ। तो जो मैंने कहानी बनाई थी उसके लिए फॉर एग्जांपल जो रैबिट एंड द lion की स्टोरी है उसके लिए मैंने प्रॉम्प्ट दिया था, a lion looking at its reflection in a shallow well, a rabbit is standing next to it and cartoon look. और मुझे बहुत सारी ऑप्शंस मिली थी जिनमें से एक को फिर मैंने अपने Scratch के क्विज़ में यूज़ कर लिया था। इन समरी, इस NLP बेस्ड क्विज़ के कंटेंट को जनरेट करने के लिए आप ChatGPT यूज़ कर सकते हो और images को जनरेट करने के लिए आप AI आधारित Art जनरेटर्स यूज़ कर सकते हो। आई होप Scratch में आप ऐसा NLP बेस्ड क्विज़ बनाना ट्राई करोगे।